हेलो बच्चों, nice to meet you. I am Alok sir. Today are we going to debate about absorption by root, the process of invalid. Okay, तो देखो प्लांट में जो वाटर और मिनरल का ट्रांसपोर्टेशन होता है रूट हेयर से all part of the body तक, वो कैसे होता है इस चैप्टर में हम सीखेंगे, ठीक है। और इस चैप्टर में हमें जानना है कि एब्जॉर्प्शन बाय रूट क्या है, ठीक है। सिलेबस में भी आपका यही है कि absorption by roots and diffusion, osmosis, osmotic pressure, root pressure, turgidity, flaccidity, plasmolysis, deplasmolysis, the absorption of water and mineral, active and passive transport, importance of root hair, ठीक है, what is the importance of root hair. After that second topic होगा the rise of water from the xylem, general idea, ठीक है, कोसेसिव एडेसिव फोर्स का, ट्रांसपिरेशन पुल कैसे होता है, ये सारी चीजें हमें कवर करते हुए इस चैप्टर को खत्म करना है। तो चलिए प्लांट फिजियोलॉजी क्या है, ये एक तरह जो हम पढ़ने जा रहे हो प्लांट एब्जॉर्प्शन, ये प्लांट फिजियोलॉजी का पार्ट है, ठीक है, of the biological which deal with the life function. तो बायोलॉजी का अंदर नेम ही है लाइफ, लाइफ, लाइफ साइंस, ठीक है, और जिसमें प्लांट फिजियोलॉजी हो रही है तो उसे लाइफ फंक्शन बोला जाएगा, ठीक है। इसमें इंक्लूड है cell, tissue, organ, organ system, organism of whole. तो in this chapter we will be deal about something fundamental process like osmosis which tremendous significance and life of the organism के बारे में। Absorption by root, absorption by root सबसे पहले पढ़ना है। देखिए तो आपको इतना तो पता ही है कि जो रूट का क्या मेन फंक्शन होता है, what is the function of root. Root absorb water and mineral from the soil and it क्या करता है, ये वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करता है, ट्रांसपोर्ट करता है पूरे aerial part of the plant body तक। आफ्टर that जो रूट है वो प्लांट को मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं जिससे प्लांट अपराइट रह पाए, ठीक है। तो देखिए root fix the plant into the soil, root क्या करता है, प्लांट को सॉइल में फिक्स कर देता है एंड सपोर्ट करता है, इंपॉर्टेंट लाइफ सपोर्टिंग में हो गया, जैसे कि मेटाबॉलिज्म में, जैसे कि photosynthesis, transpiration, various type of activity करने में वाटर एंड मिनरल को फ्रॉम सॉइल से पहुँचाने का काम करता है। तो नीड ऑफ वाटर, क्या क्या वाटर की जरूरत है प्लांट को, क्या वाटर की रिक्वायरमेंट से क्यों पड़ती है, प्लांट को वाटर क्यों चाहिए, वाई। तो नीड ऑफ वाटर में आप पढ़ोगे, देखो फोटोसिंथेसिस के लिए टू परसेंट वाटर की जरूरत पड़ती है टोटल जितना एब्जॉर्ब करता है, और सबसे ज्यादा वाटर ट्रांसपिरेशन में यूज करता है 92% एंड ट्रांस ट्रांसपोर्टेशन में भी यूज करता है, जैसे फूड को ट्रांस, ट्रांसलोकेशन बोला जाएगा, ट्रांसपिरेशन, ठीक है, एंड मैकेनिकल स्टिफनेस। तो, तो फोटोसिंथेसिस क्या है, when water is use in green leaves raw material by synthesis of glucose. तो वाटर is फोटोसिंथेसिस के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट होती है। ट्रांसपिरेशन कूलिंग इफेक्ट करता है, प्लांट को अपने आप को एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर को डाउन करता है, मेंटेन करता है वेदर के अकॉर्डिंग। तो transpiration, a large quantity of water pass out of the water in the form of water vapour through the aerial part of the plant's body. वैसे तो तीन जगह से वाटर लॉस करता है, you also know that. And transpiration, transpiration is substance of water solution from root upward into the shoot, from leaf to another part of the plant's body. ठीक है, तो या तो ट्रांसलोकेशन भी बोल सकते हो। मैकेनिकल स्टिफनेस प्रोवाइड करता है जिससे प्लांट को टर्जिडिटी मिलती है, जो आंधी तूफान जो भी चलते हैं जिसकी वजह से प्लांट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। फिर आता है need of mineral and nutrients. Plant को न्यूट्रिएंट्स की क्या रिक्वायरमेंट है, प्लांट न्यूट्रिएंट्स को, प्लांट को न्यूट्रिएंट्स क्यों चाहिए, what is the use of nutrients in the plant. तो ये समझिए, जैसे हमें protein, carbohydrate, vitamin and mineral चाहिए, सिमिलरली इसी तरह प्लांट को भी न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट पड़ती है। बिना रिक्वायरमेंट्स, अ, प्लांट भी, अ, तो प्लांट को ये सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट पड़ती है। तो मिनरल्स में आपको अगर बेटा मैं बताऊँ तो, अ, मिनरल्स जो है बहुत ही यूजफुल है। आपकी बुक में भी देखो लिखा हुआ है mineral nutrient required for the plant absorb by the soil. Plant और जब जैसे वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है उसी में वाटर में मिनरल्स डिजॉल्व होते हैं, ठीक है, उसके थ्रू मिनरल्स प्लांट के अंदर पहुँच जाते हैं, ठीक है, एब्जॉर्ब। तो कौन कौन से मिनरल्स हैं जो प्लांट को नाइट्रेट की, फॉस्फेट की, सल्फेट की रिक्वायरमेंट पड़ती है, ठीक है। आफ्टर that ये बेटा आता है एंड, uh, ये समझ जाओ मैग्नीशियम कौन सी इंपॉर्टेंट मिनरल्स हैं, तो मैग्नीशियम, ठीक है, मैग्नीशियम इसेंशियल फॉर क्लोरीन के लिए, क्लोरीन सिंथेसिस, क्लोरोफिल, क्लोरोफिल की रिक्वायरमेंट के लिए मैग्नीशियम की जरूरत पड़ती है। जिंक क्यों चाहिए प्लांट को, तो प्लांट देखो जिंक का यूज करके लीफ फॉर्मेशन करता है, लीफ का, अ, फॉर्मेशन, लीफ बनाता है, ठीक है। वहीं अगर हम कैल्शियम की बात करें, ये लिख सकते हो leaf formation, leaf formation. And other hand बात करें कैल्शियम का, तो कैल्शियम जो है maintain the semi permeability membrane, ठीक है, कैल्शियम का यूज करके सेमी परमेबल सेल मेम्ब्रेन को मेंटेन करता है। पोटेशियम का यूज करके जो पोटेशियम है, अ, ये cell membrane promote the cell division, cell division में और control the opening and closing of stomata, सबसे बेस्ट, ठीक है। पोटेशियम का आप थ्योरी भी पढ़ोगे, कैसे स्टोमेटा ओपन होता है, कैसे स्टोमेटा क्लोज होता है, इसके बारे में भी आप, अ, समझोगे, जानोगे, ठीक है। तो ये म-, अ, मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आफ्टर that हमें ये भी जानना है कि फास्फोरस का क्या यूज है। ये, ये फास्फोरस जो होते हैं वो क्या करते हैं, आ, किसमें हेल्प करते हैं बेटा फास्फोरस, तो फास्फोरस हेल्प करता है, आ, आपको सेल डिवीजन में। सेल डिवीजन चैप्टर आप पढ़े थे, सेल डिवीजन में फास्फोरस यूज होता है, ठीक है, प्लांट के द्वारा।
तो फास्फोरस किसमें यूज होता है? सेल डिवीजन में यूज किया जाता है, ठीक है। आफ्टर दैट आता है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम जो है बेटा ये क्या करने में आता है? फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है, necessary for photolysis of water, मतलब ब्रेकडाउन ऑफ वाटर को करने के लिए मैग्नीशियम की मैग्नीशियम रिक्वायरमेंट होती है। और नाइट्रोजन जो प्रोटीन सिंथेसिस करने में बहुत ही रिक्वायरमेंट होती है। तो ये कैरेक्टर है, इसलिए मैग्नीशियम जितने भी मिनरल्स हैं उनका यूज प्लांट को आता है, ठीक है। तो हमने क्या क्या बताया? Magnesium essential for chlorophyll, zinc essential for leaf formation, calcium essential for cell membrane semi permeability बनाने के लिए, पोटेशियम की रिक्वायरमेंट होती है स्टोमेटा के ओपन और क्लोज होने के लिए, फास्फोरस की रिक्वायरमेंट है सेल डिवीजन करने के लिए, मैंगनीज की रिक्वायरमेंट है फोटोसिंथेसिस करने के लिए, ठीक है, फोटोलाइसिस के द्वारा प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए, और नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट है प्रोटीन बनाने के लिए, ठीक है। तो ये आपको character of roots for the absorbing, क्या क्या कैरेक्टर्स हैं रूट को वाटर एब्जॉर्ब करने के लिए। तो देखिए पहला है expensive extensive root hair rapid growth. इसमें पहला कैरेक्टर ह्यूज सरफेस एरिया, इसमें बहुत बड़ा सरफेस एरिया है, ठीक है, जो सरफेस एरिया को प्लांट क्या करता है, बढ़ा देता है। क्या करता है प्लांट? सरफेस एरिया बढ़ा देता है, जिसकी वजह से वाटर एंड मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन इजीली प्लांट में होने लगता है, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा वाटर को क्या कर सकता है, मिनरल्स को क्या करता है, एब्जॉर्ब कर सकता है प्लांट, राइट। आफ्टर दैट ये high concentration solution of the root absorb because presence of large vacuole filled with the cell sap. तो जो प्लांट के ये जो लार्ज वैक्यूल होते हैं वो बहुत उसमें सेल सैप होते हैं जो आसानी से हाई कंसंट्रेशन से वो लो कंसंट्रेशन की तरफ फ्लो करा लेते हैं, ठीक है। और वाटर की टेंडेंसी भी होती है हाई टू लो फ्लो करने की, ओके। तो ये आपको कैरेक्टर देखो, तो क्या क्या रीजन आपकी बुक्स में दिया गया। पहला रीजन दिया गया है surface area of root is enormous, मतलब it is a common experience that small garden plant such as a balsam when generally uproot soil thick branch and rootless, branch मतलब branch root, and uh, examine each rootlet would show the hundred of root hairs. बहुत सारे रूट हेयर्स इस पे आपको विजिबल हो जाएँगे, ठीक है, देख भी रहे होंगे इस डायग्राम में। तो ये आपको कंप्लीट हो गया। आफ्टर that uh, कुछ यहाँ पे आपको विकिपीडिया में भी दिया है कि जो H J work out of the fourth month old year rye plant, उन्होंने राई प्लांट पे चार साल उस पर एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है, और six thousand about six thousand kilometre तक उन्होंने एग्रीगेट किया। तो number of root hairs is exceed of forty million of hairs. उन्होंने कितना पाया, forty million of total, even the one ten thousand kilometre तक ग्रो कराया। Altogether, the root any plant prove provide huge surface area and facilitate the absorption of water. तो रूट हेयर्स के कंटेन सेल सैप, कौन आ, Who contain the cell sap, तो root hairs contain cell sap. Simply मतलब जितने भी प्लांट सेल हैं जिसमें भी वैक्यूल्स होगा उसमें सेल सैप पाया जाएगा। Higher concentration that the surrounding the water. फिर root hairs have thin wall, root hairs के पास क्या है, थिन वॉल है, लाइक अ, तो आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। आफ्टर that हम बात कर लेंगे परमेबल। देखो तो अगर यहाँ पे फोर टाइप के लेयर्स होते हैं, सेमी परमेबल, सेलेक्टिव परमेबल, ठीक है, permeable, P E R M A, permeable, semi permeable, selective permeable and impermeable, ठीक है। There are four type. Permeable का मतलब सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट दोनों के अलाउ करे। सेमी परमेबल का मतलब जो सिर्फ सॉल्यूट और सॉल्वेंट अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट के, अ, जो सिर्फ क्या करता है वाटर मॉलिक्यूल के अलाउ करे, मतलब सॉल्यूट सॉल्वेंट को अलाउ करता है, सॉल्यूट को अलाउ नहीं करता। सेलेक्टिव परमेबल मेम्ब्रेन क्या करता है, अ, सेलेक्ट करता है, चूज करता है साइज के बेस पे, रिक्वायरमेंट के बेस पे, और इम्परमेबल किसी को आने जाने नहीं देता है। तो इस चार टाइप के मेम्ब्रेन्स के बारे में हम पढ़ेंगे। तो रूट हेयर्स जो होते हैं वो परमे, जो आउटर है सेल वॉल है उसका रूट हेयर्स का, ठीक है, रूट हेयर के सेल वॉल जो थिन होते हैं और परमेबल होते हैं, मतलब ये सबको मूवमेंट मॉलिक्यूल्स को अलाउ करते हैं फ्रीली, ठीक है। वहीं अगर बात करें सेल मेम्ब्रेन की, जो रूट हेयर की सेल मेम्ब्रेन है वो क्या करती है, वेरी थिन है, वेरी थिन होने की वजह से ये क्या है, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है और ये अलाउ करती है सिर्फ water but not large molecule dissolve in the salt like uh, and secrete the absorption of water from the soil by the root like. तो list three primary function of root, what is the and mention. तो क्या क्या प्राइमरी फंक्शन है, प्लांट को अपहोल्ड करके रखता है, ठीक है, वाटर एंड मिनरल का एब्जॉर्प्शन करता है और ये मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। Mention four purpose of which plant need water, तो एक ट्रांसपिरेशन, फोटोसिंथेसिस, ठीक है, translocation and turgidity. Where are the mineral are mostly use in plant, तो इन लीफ होगा, ठीक है। The list three main character of the root that suitable for draw the function of soil, मतलब main character of the roots that suit them draw water from the soil to anchor the plant, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो absorption and condition of the water minerals, ठीक है। तो जिसमें एब्जॉर्प्शन क्या है, कंडीशन क्या है वाटर मिनरल्स का, तो इम्बिनेशन एक प्रोसेस होता है, ये सारे प्रोसेस है। Enter the mechanism absorbing water and minerals from the soil by the roots, movement through the thickness of the root and absolutely upward condition through the stem. Result क्या होगा, फाइव मेन कंसेप्ट है, imbibition, diffusion, osmosis, active transport and turgidity and flaccidity. तो there are five process. In this process से प्लांट में ट्रांसपोर्टेशन को ट्रांसपोर्टेशन डन होता है। तो इम्बिनेशन क्या है, imbibition is a phenomena by which living and dead plant absorb by the surface of attraction. मतलब इसमें क्या होता है, जैसे सीड ले लिया, राजमा ले लिया, ठीक है, इनको आ, किसी वाटर में भिगोते हैं और डब्बे को बंद कर देते हैं, तो ये क्या होगा, उनमें आ, एंडोऑस्मोसिस के प्रोसेस से, ठीक है, वाटर इन करेगा और वो स्वेल कर जाएँगे, जिस उसके सेल स्वेल कर जाते हैं और वो ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होगा, उस प्रेशर के वजह से वो बाहर टर्जिडिटी को ऑब्टेन करेगा और प्रेशर जनरेट होगा और वो बाहर आ जाएँगे। तो देखो यहाँ पे लिखा है substance that are made up of cellulose या प्रोटीन हाइड्रोफिलिक, वे क्या होते हैं, हाइड्रोफिलिक होते हैं। दे इम इम्बाइबिक वाटर या मॉइस्चर एंड स्वेल अप, जैसे ही मॉइस्चर पाते हैं वो स्वेल फूल जाते हैं, जैसे कि dry seed, wooden door, swell up and content to the imbibition process, pressure, imbibition pressure generate होगा, सीड को रैप्चर हो जाते हैं और इस केस में जर्मिनेटन, जर्मिनेटिंग सीड में ऐसा देखने को मिलता है। Important forces ascent of cell. Diffusion क्या है, डिफ्यूजन को बहुत सिंपल तरीके से आप डिफाइन कर सकते हो, ये बता सकते हो तो the movement of molecule from higher concentration region to lower concentration region, ठीक है, this process is known as diffusion. It occur in, तो डिफ्यूजन जो होता है द मूवमेंट ऑफ कंसंट्रेशन के बेस पे है, ठीक है, और स्पेस पे है, become small available space. तो diffusion, uh, spread molecule and ion through the protoplasm, right. Diffusion का, डिफ्यूजन जो प्रेशर्स होते हैं, अगर डिफ्यूजन प्रेशर की बात करोगे, ओके, तो यहाँ पे बताया भी गया है डिफ्यूजन प्रेशर, हम थोड़ा सा बता दे रहे हैं। It is a pressure exert by the diffusing molecules बोल सकते हो, पार्टिकल्स बोल सकते हो, directly proportional to the concentration. ये किस पर, किस पर डिपेंड करता है, कंसंट्रेशन पर डिपेंड करता है, right. Higher the concentration and diffuse particle greater than diffusion pressure, okay. तो रेट ऑफ डिफ्यूजन क्या हो सकता है, तो different concentration between two region, या तो इन इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, और distance between two region of decrease, ठीक है। फिर molecule diffuse small and fat soluble होते हैं, the area over which diffusion occur in increased and number of pore of cell membrane large and size of greater, ये होते हैं, ठीक है। तो diffusion in our daily life में क्या है, sugar is put in liquid, हम क्या करते हैं, शुगर को लिक्विड में पुट करते हैं, डाल दें, मॉलिक्यूल डिफ्यूज हो जाता है, ठीक है, लिक्विड में, एंड अनफॉर्चुनेटली वो क्या होता है, स्वीट और टेस्ट उसका स्वीटी आ जाता है। वाटर जब पीते हो तो कैसा लगता है, टेस्ट उसका स्वीटी होता है। तो the fragrance and perfume from the open bottle and also reach through the process of diffusion, ठीक है। इसी तरह diffusion observe in plant, plant में ऑब्जर्व किया गया, क्या पाया गया, it help the, uh, gaseous during photosynthesis and respiration, ये रिस्पिरेशन और गैसियस एक्सचेंज में हेल्प करता है। Transpiration, water diffuse from the intramolecular space and outer atmosphere during passive salt take and and absorb by the simple process of diffusion, ठीक है। तो आपके बुक के अकॉर्डिंग हम थोड़ा सा, अ, देख लेते हैं क्या दिया है इसमें। देखो क्या बताया गया है कि The molecule of the dye and more crowd and inner combination, right, diffusion, okay, and uh, table of the dye. The molecule move away further and further in the region where they are favor absent, less concentrated, and movement continue होते हैं इनमें, ठीक है, higher concentration, lower concentration. Osmosis को आते हैं। ऑस्मोसिस क्या है? ऑस्मोसिस आप ये समझो, the movement of water molecule from higher concentration to lower concentration is known as osmosis, ठीक है, और ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के द्वारा डन होता है। ऑस्मोटिक प्रेशर की अगर बात करते हो तो ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है? ऑस्मोटिक प्रेशर जो है is a solution is a press which would be required to prevent, उसको रोकने के लिए giving more solvent molecules and separate from the solvent differently permeable membrane में ऐसा होता है, तो इस is known as osmotic pressure. Osmosis जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, endo osmosis and exo osmosis. Endo का मतलब इनर वर्ड और एक्सो का मतलब आउटवर्ड। इनर का मतलब, एंडो का मतलब इनर एंड एक्सो का मतलब आउट, ठीक है। इनर ऑस्मोसिस मतलब पुश एंड एक्सो का मतलब आउटवर्ड मतलब बाहर पुल, ठीक है। तो एंडो ऑस्मोसिस में क्या होगा, आ, जब वाटर मॉलिक्यूल सेल के अंदर मूव करे तो उसको एंडो ऑस्मोसिस बोलेंगे, और जब वाटर मॉलिक्यूल किसी सेल से बाहर की तरफ मूव कर रहा है तो उसे एक्सो ऑस्मोसिस, ठीक है। इसके बेस पे एक एक्सपेरिमेंट दिया गया जिसमें आपको आ, एक बीकर दिया गया है, ठीक है। बीकर में सेलफोन पेपर लगाया गया जो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होता है और इसमें सोल्यूशन डाल दिया गया है, ठीक है। हाइड्रो या साल्ट सोल्यूशन या शुगर सोल्यूशन इसमें डाला गया और बाहर वाटर लगा दिया गया। फिर पूछा गया क्या लेवल इंक्रीज होगा कि डिक्रीज होगा, तो इसमें लेवल इंक्रीज होगा क्योंकि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन इसमें क्या करेगा, वाटर मॉलिक्यूल को अप एब्जॉर्ब करेगा क्योंकि वाटर मॉलिक्यूल कंटेनर में बीकर में ज़्यादा है और सोल्यूशन में कम है, तो जाहिर सी बात है high concentration to low concentration की तरफ वाटर मूव करेगा, जिससे सोल्यूशन का मतलब जो फ्लास्क है, ठीक है, वो उसमें लेवल इंक्रीज हो जाएगा। ये आपका, तो इसमें कौन सा ऑस्मोसिस हो रहा है, एंडो ऑस्मोसिस हो रहा है। और जो सेलफोन पेपर है वो कैसा है, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होता है, ठीक है। इसी तरह बहुत सारे प्रैक्टिकल्स दिए गए हैं जिसमें आपको ये सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। आफ्टर that osmotic pressure जो मैंने अभी जस्ट बताया, ठीक है। और इसमें बाद टोनिसिटी आती है। टोनिसिटी के बारे में आप क्या जानते हैं, टोनिसिटी क्या होती है? तो रिलेट टोनिसिटी बेटा, it is the amount of tension develop in a system on account solute particle. जैसे कि ये थ्री तरह के होते हैं जिसमें आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक और हाइपोटोनिक बनाया जाएगा। आइसो का मतलब जब आ, दोनों मीडियम सेम हो, हाइपो का मतलब जिसमें वाटर मॉलिक्यूल ज़्यादा हो, हाइपर का मतलब जिसमें वाटर मॉलिक्यूल कंसंट्रेशन कम हो, वाटर का कंसंट्रेशन कम हो उसको हाइपर बोलते हैं। चलिए इसे समझने की कोशिश करते हैं। आइसोटोनिक में सेम सेम टेंशन हो, क्या हो इसमें सेम कंसंट्रेशन हो।
जैसे कि the relative concentration of water molecule and solute either of the cell membrane same in such solution there is net movement of water molecule across the membrane. मतलब कोई बीकर है उसमें सेल फॉरवर्ड कर रहे हो तो इसमें जितना वाटर मॉलिक्यूल है उतना ही वाटर मॉलिक्यूल बाहर है, सेम सेम हो गया, तो ये मीडियम क्या हो गया, आइसोटोनिक हो गया, ठीक है। सिमिलर सिमिलरली इसी तरह आप हाइपरटोनिक या आइसोटो आइसोटोनिक में आपने ये देखा, ठीक है। हाइपोटोनिक में क्या होता है, कोई सेल फॉरवर्ड कर रहे हो तो हाइपर में वाटर मॉलिक्यूल बाहर जा कम है और यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल सेल सेप में ज्यादा है, तो ये वाटर क्या हो जाएँगे, एक्सो ऑस्मोसिस हो जाएगा, वाटर मॉलिक्यूल बाहर चले जाएँगे जिससे सेल श्रिंक कर जाएगा। तो this type solution is known as hypertonic solution. और हाइपोटोनिक में वाटर मॉलिक्यूल बाहर ज्यादा है, सेल के अंदर कम है, तो जब वाटर मॉलिक्यूल आउटसाइड ज्यादा हो रहा है और सेल के अंदर कम हो रहा है तो वाटर मॉलिक्यूल मूव कर जाएगा inside the cell, is known as hypotonic solution, ठीक है। तो हाइपोटोनिक सोल्यूशन में सेल श्रिंक कर, सेल क्या करता है, स्वेल करता है, ठीक है। और हाइपरटोनिक सोल्यूशन में सेल अगर एंडोऑस्मोसिस हो रही, एक्सोऑस्मोसिस हो रही है तो सेल क्या करेगी, श्रिंक कर जाएगी, जिसे प्लाज्मोलाइज भी बोलते हैं, ठीक है। I hope hyper और हाइपो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। डिफ्यूजन एंड ऑस्मोसिस में डिफ्रेंशिएट किया जाए तो डिफ्यू दोनों में एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन डिफ्यूजन जो है वो